हाय एवरीवन, आज आपके लिए देखिए बहुत ही प्यारा सा ये फ्लावर में doormat लेकर आई हूँ। इसे आप doormat की जगह, Thalposh की जगह यूज़ कर सकते हैं या फिर आप टेबल पर भी इसे सेंटर में बिछा सकते हैं। ये बहुत ही प्यारा सा बिल्कुल फ्लावर का लुक देता है और देखिए कलर भी इसमें बहुत ही प्यारा सा है। ये ग्रीन और पिंक के साथ हमने इसको बनाया है और ये बहुत ही सुंदर है और बनाने में बहुत आसान है और बहुत जल्दी जल्दी से ये बन जाता है। आप इसको बहुत आसानी के साथ बना सकते हैं बहुत कम टाइम में। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसमें नौ पत्तियाँ बनाकर रखी हैं, मैं इसमें दस पत्तियाँ बनाऊंगी। तो यहाँ पर लास्ट पत्ती मैं आपको सिखाऊंगी। इसके लिए मैंने यहाँ पर देखिए टू कलर की वूल ली है, ग्रीन है, पिंक है, नॉर्मल वूल है फोर प्लाई की, और यहाँ पर इसीलिए हमने इसके लिए टेन नंबर की नीडल ली है। तो यहाँ पर इसको हम बनाना सीखेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करें, बराबर में बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस कर लें ताकि मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और आप मुझे कमेंट ज़रूर किया करें कि आपको मेरे doormat और Thalposh कैसे लगते हैं। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। कोई भी कमी होती है तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं या फिर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा मैं आपको ये जो doormat जितने भी सिखा रही हूँ तो आप मुझसे अगर ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो मैं आपको ये भेज भी सकती हूँ घर बैठे, आप मुझसे ये परचेस कर सकते हैं। जितने भी मैं design बना चुकी हूँ अपने चैनल पर, आप कोई सा भी design मुझसे यहाँ पर ले सकते हैं। तो इसके लिए आपको मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मेरे कांटेक्ट करना होगा। व्हाट्सएप नंबर मेरा आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और ये बहुत ही प्यारे प्यारे से doormat आप घर बैठे इजीली मंगा सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करेंगे और इस doormat को बनाना सीखेंगे। बिल्कुल स्टार्टिंग से ही सीखेंगे हम। यहाँ पर देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पर देखिए क्या करना है आपको। फंदे डालने के बाद आपको जो पहली सिलाई है वो उल्टी होगी, यानी कि उल्टी साइड से आपको एक सिलाई बुन लेनी है। यानी कि बिल्कुल मैं आपको स्टार्टिंग से बना बता रही हूँ कि जैसे कि आपने फंदे डाल लिए हैं और अब उसके बाद आप यहाँ पर एक सिलाई उल्टी बुन लेंगे, उसमें कुछ नहीं करना है, सीधी सिलाई से हमारा ये design स्टार्ट होगा। तो उसके लिए देखिएगा यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर होल ना बने तो हम यहाँ पर हमेशा देखिए जब भी स्टार्टिंग में आएंगे तो इस फंदे को बगैर बुना उतारेंगे। अब यहाँ से हम फंदों को उल्टा बुनते हुए जाएंगे। हमें इस doormat में जितनी भी सिलाइयाँ बनानी हैं वो उल्टी उल्टी बनानी है। तो यहाँ पर मैं देखिएगा इस तरह से यहाँ से फंदों को ये बुन लेती हूँ। तो ये हमारी सेकंड रो होगी जो हमारी फर्स्ट साइड यानी कि यहाँ से राइट साइड से होगी। तो आपको ध्यान रखना है कि जब आप फंदे कास्ट ऑन करेंगे तो पहली सिलाई आपको उल्ट रॉन्ग साइड से निकालनी है और वो पूरी उल्टी बुन लेनी है आपको, उसमें कुछ नहीं करना है, सीधी तरफ से हमारा design स्टार्ट होगा। तो ये बात याद रखिएगा आप लोग। तो यहाँ पर देखिएगा अब हम ये दो फंदे बगैर बुने छोड़ेंगे, सिलाई को यहीं से टर्न करेंगे। अब ध्यान से देखिएगा ये फंदा हमें बगैर बुना उतारना है।
और यहाँ से फिर से हम फंदों को उल्टा बुनते हुए जाएंगे। आपको ध्यान रखना है कि हमें फंदे अब यहाँ पर इस doormat में दोनों साइड में फंदे छोड़ने हैं। तो दो फंदे मैंने यहाँ पर छोड़ दिए हैं। अब देखिएगा इस सिलाई में भी हमें लास्ट में दो फंदे छोड़ने हैं। तो दोनों साइड में फंदे छोड़ेंगे। और यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा, मैं इसे तीस फंदों पर बता रही, बना रही हूँ। सॉरी, मैं आपको बताना भूल गई थी, यहाँ मैं तीस फंदों पर बना रही हूँ। तो देखिए दो फंदे बगैर बुने छोड़ेंगे, सिलाई को टर्न करेंगे। तीस फंदों के साथ हम इस पैटर्न को बनाएंगे। आप जब फंदे कास्ट ऑन करें तो आपकी मर्जी है, जोड़े के हिसाब से आपको फंदे रखने हैं। और तो यहाँ पर देखिएगा एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे और यहाँ से फंदों को उल्टा बुनते हुए फिर से जाएंगे। तो इसमें आप कितना भी बड़ा बना सकते हैं, छोटा बना सकते हैं, बस आपको ध्यान रखना है कि आपको फंदे इस जोड़े में रखने हैं और फंदे इस हिसाब से रखने हैं कि एक साइड में हमारे दो फंदे एक्स्ट्रा रहेंगे। यानी कि मैं तीस फंदे पे बना रही हूँ तो एक साइड में हमारे चौदह फंदे आएंगे और एक साइड में हमारे सोलह फंदे आएंगे। तो आप भी इस हिसाब से फंदे रखिएगा कि एक साइड में आपको दो फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं, तभी आपका डिज़ाइन ये फिट आएगा। तो यहाँ से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा आप लोग, यहाँ से फिर से हम दो फंदे बगैर बुने छोड़ेंगे, सिलाई को टर्न करेंगे। अब यहाँ से एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे और फिर से हम फंदों को उल्टा बुनते हुए जाएंगे। तो इस तरह से हमें दोनों साइड में फंदों को छोड़ना है। तो ये बात आप याद रखिएगा। वैसे बहुत इजी है ये, एक बार आप बनाएंगे तो आपको बहुत ही आसान लगेगा। यहाँ से देखिएगा, सॉरी एक फंदा यहाँ से देखिएगा, दो फंदे फिर से हमने यहाँ पर बगैर बुने छोड़ देने हैं। अब सिलाई को यहाँ से टर्न करेंगे, यानी कि चार फंदे हमने यहाँ पर छोड़ दिए हैं। अब एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, फिर से हम फंदों को इसी तरह से उल्टा बनाते हुए जाएंगे। आप चाहें तो इस doormat को सिर्फ एक दिन में बना सकते हैं, बहुत ही आसान पैटर्न है ये, बहुत जल्दी जल्दी से बढ़ जाता है। और देखिएगा यहाँ पर फिर से हमें दो फंदे छोड़ने हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारे छह फंदे छूट गए। अब यहाँ से सिलाई को टर्न करते हुए एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे और फिर से हम यहाँ से फंदों को उल्टा बुनते हुए जाएंगे।
लास्ट में फिर से उसी तरह से हमें फंदों को छोड़ना है। तो यहाँ दोनों तरफ फंदे हमारे इस तरह से दो दो फंदे छूटते जाएंगे। तो ये पत्ती के शेप बना रहे हैं हम। तो जब पत्ती की शेप बनाते हैं तो हमें इसी तरह से दोनों साइड में फंदों को छोड़ना होता है। तो यहाँ पर देखिएगा इधर भी हमने दो फंदे छोड़ दिए। सिलाई को टर्न करेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे। फिर से यहाँ से देखिएगा फंदों को उल्टा बुनते हुए जाएंगे। ये देखिएगा, और यहाँ पर लास्ट में फिर से हमें दो फंदे छोड़ देने हैं। सिलाई को टर्न करेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे। आप फंदों को उल्टा बुनते हुए जाएंगे। और दो फंदे बगैर बुने छोड़ देंगे। सिलाई को टर्न करेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे। अब यहाँ से फिर से हम फंदों को उल्टा बनाएंगे। अब देखिएगा दो फंदे बगैर बुने छोड़ेंगे, सिलाई को टर्न करेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, फिर से फंदों को बुनेंगे। यहाँ पर दो फंदे बगैर बुने छोड़ेंगे, सिलाई को टर्न करेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे, फिर से फंदे बनाएंगे। मैं आपको पूरा इसलिए दिखा रही हूँ ताकि आप इजी इसको समझ जाएं कि आपको कैसे बनाना है। तो फिर से दो फंदे छोड़ेंगे, सिलाई को टर्न करेंगे और यहाँ पर एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे। अब यहाँ से फिर से हम फंदों को बुनेंगे, दो फंदे बगैर बुने छोड़ेंगे, सिलाई को यहीं से घुमा लेंगे और एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे और यहाँ से फंदों को बुन लेंगे। यहाँ से फिर से सिलाई टर्न करेंगे और आप देखिएगा हमारे यहाँ पर सिर्फ चार फंदे हैं, तो हम इसमें से देखिएगा एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे और दो फंदे बुन लेंगे, दो फंदे छोड़ देंगे। तो अब यहाँ से अब देखिए हम सिलाई को यहीं से घुमा लेंगे। तो अब ध्यान से देखिएगा दो चार छः आठ दस बारह चौदह फंदे हमारे इस साइड में और दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह, सोलह फंदे हमारे इस साइड में हैं। तो हमने दो फंदे एक्स्ट्रा रखे थे इसीलिए कि हम ये सोलह फंदे इधर रखेंगे और चौदह फंदे हम इधर रखेंगे। इस पे हम ये, ये वाली पत्ती बनाएंगे। तो अब देखिएगा क्या करेंगे, इसे धागे को यहीं छोड़ देंगे और ये सारे फंदे हम इधर नीडल पर ले लेंगे।
ये देखिएगा इस तरह से करते हुए राइट नीडल पर ले लेंगे इन्हें फंदों को, धागे को यहीं रहने देंगे हम। और यहाँ से अब हम पत्ती बनाना स्टार्ट करेंगे। तो उसके लिए देखिएगा क्या करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पर ये जितने भी फंदे हैं सोलह, हम इन्हें देखिएगा इस सिलाई को उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ से ये देखिएगा सोलह फंदे हैं, इन्हें बुन लेंगे। इसीलिए आपको जब भी ये doormat बनाना है तो आपको जोड़े के हिसाब से फंदे रखने हैं और एक साइड में दो फंदे आपको एक्स्ट्रा रखने हैं, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ से देखिएगा ये हमने सिलाई कंप्लीट कर ली। अब देखिएगा अब क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर ये फंदा बगैर बुना उतारेंगे। अब यहाँ से हम ये सारे फंदे सीधी साइड में ऐसे ही बना लेंगे। ये देखिए सिलाई हमने कंप्लीट कर ली। अब यहाँ पर देखिएगा अब हम इस सिलाई से यहाँ पर फंदा बढ़ाएंगे। तो यहाँ से देखिएगा एक फंदा इस तरह से बढ़ा लेंगे नीडल पर धागे को लेते हुए। अब हमें यहाँ पर फिर से फंदे छोड़ने हैं, तो लास्ट में हमें वो दो दो फंदे फिर से छोड़ने हैं। देखिएगा यहाँ पर स्टार्टिंग में फंदा बढ़ाएंगे, एक लास्ट में दो फंदे छोड़ेंगे। देखिएगा ध्यान से देखिएगा आप लोग, ये देखिएगा दो फंदे बगैर बुने छोड़ देंगे, सिलाई को यहीं से घुमा लेंगे। अब फिर से हम यहाँ पर ये वाला फंदा बगैर बुना उतारेंगे और बाकी के फंदे ऐसे ही उल्टे बनाते हुए सिलाई कंप्लीट करेंगे। अब फिर से देखिएगा इसी तरह से हम फंदा बढ़ाएंगे, ऐसे धागे को नीडल पर लेते हुए यहाँ से फंदा बढ़ाएंगे हम और लास्ट में फिर से हमें दो फंदे छोड़ने हैं। तो यहाँ से देखिएगा ध्यान से देखिएगा आप लोग, बहुत इजी है ये पैटर्न। ये देखिएगा लास्ट में दो फंदे बगैर बुने छोड़ेंगे और यहाँ से सिलाई को घुमाते हुए फिर से देखिए ये फंदा बगैर बुना उतारेंगे और सीधी साइड से हम फंदों को ऐसे ही सिंपल तरीके से बना लेंगे। तो अब हमें इसी तरह से एक एक फंदा बढ़ाना है और दो दो फंदे हमें लास्ट में छोड़ने हैं। ये देखिएगा इस तरह से करते हुए एक बार फिर से देखिएगा एक फंदा यहाँ पर इस तरह से बढ़ा लेंगे और देखिएगा लास्ट में दो फंदे हमें बगैर बुने छोड़ने हैं। तो इसी तरह से करते हुए हमें दो दो करते हुए सोलह फंदे छोड़ देने हैं। जो हमारे सोलह फंदे थे उन्हें हमें सबको छोड़ देना है यहाँ दो दो करते हुए। ये देखिएगा सिलाई को यहीं से टर्न करेंगे और यहाँ से एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे और यहाँ से सीधी साइड से हमें कुछ नहीं करना है, पूरी सिलाई को हम सिंपल बुन लेंगे। तो यहाँ पर इसी तरह से करते हुए हम देखिएगा ये सोलह फंदे छोड़कर इस डिज़ाइन को देखिएगा यहाँ तक कर लेते हैं, फिर आपको आगे का प्रोसेस दिखाऊंगी मैं क्या करना है। ये फंदे हम इसी तरह से छोड़ते जाएंगे और इधर एक एक फंदा बढ़ाते जाएंगे। यहाँ पर देखिए हमने दो दो करते हुए देखिए दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह फंदे यहाँ पर छोड़ दिए हैं। और यहाँ पर देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ फंदे हमारे बढ़ गए हैं। अब देखिए क्या करेंगे, अब जैसे हमने फंदे एक एक करके बढ़ाए थे, अब यहाँ एक एक करके घटाएंगे। ये देखिएगा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अब दो फंदे इसमें ऐड कर देंगे तो यहाँ पर ये देखिएगा नौ फंदे हो गए। अब फिर से हम यहाँ से सिलाई को टर्न करेंगे। अब इसी तरह से हमें दो दो फंदे ऐड करने हैं। अब यानी कि एक फंदा घटाएंगे और दो फंदे लास्ट में ऐड करेंगे। देखिएगा इस तरह से। अब फिर से देखिएगा, देखिएगा दो फंदे का एक करेंगे यानी कि एक फंदा घटा देंगे। अब यहाँ से हम देखिएगा लास्ट में दो फंदे ऐड करेंगे तो देखिएगा यहाँ पर ये दो फंदे ऐड कर लेंगे। तो इसी तरह से अब हमें इस पैटर्न को बनाना है। ये देखिएगा, ये सॉरी, इस फंदे को बगैर बुना उतारेंगे। जब हम ये फंदा बगैर बुना उतारते हैं तो हमें गैप को भरने के लिए फंदा नहीं उठाना पड़ता। तो आप इसी तरह से बनाइएगा तो आपको ये बनाना इजी रहेगा। यहाँ पर फिर से देखिएगा दो फंदों का एक करेंगे और यहाँ से फंदे बुनते हुए जाएंगे और लास्ट में दो फंदे ऐड करेंगे। ये देखिएगा दो फंदे ऐड कर लेंगे। तो अब हम इसी तरह से ये सारे फंदे यहाँ पर दो दो करके ऐड कर लेंगे और इधर से एक एक फंदा कटाते हुए जाएंगे। तो ये कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने दो दो करते हुए सब फंदे ऐड कर लिए और यहाँ पर एक एक घटाते हुए आए तो हमारी यहाँ पर इस तरह से पत्ती बन गई और हमारी अब ये देखिएगा सोलह फंदे हैं। अब देखिए मेरी तो यहाँ पर पत्तियाँ कंप्लीट हो गई हैं। मुझे इसमें दस ही पत यहाँ पर बनानी थी पत्तियाँ, तो मेरा तो यहाँ पर ये doormat कंप्लीट हो गया है। लेकिन मैं आपको दिखा बताने के लिए दिखा देती हूँ क्योंकि आपको ताकि आसान हो जाए समझना। यहाँ से क्या करेंगे, सबसे पहले अब हम ये ग्रीन कलर से स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट पत्ती। तो यहाँ से देखिएगा थोड़ा सा आपको धागे को लूज़ रखना है, यहाँ से ये इस तरह से थोड़ा सा लूज़ रखेंगे और इस धागे को भी इसके साथ थोड़ा सा यहाँ पर क्रॉस कर लेंगे एक बार। तो अब हम यहाँ से देखिएगा फंदों को बनाते हुए जाएंगे ग्रीन कलर के साथ और ये धागा भी हम इसमें साथ साथ ऐड कर देंगे। ये देखिएगा यहाँ पर इस तरह से हमें थोड़ी थोड़ी दूरी पर इस धागे को ऐड कर लेना है ताकि ये यहाँ से लंबा नहीं रहे। तो ये देखिएगा मैं इसे तीन तीन फंदों के बाद इस तरह से ऐड कर रही हूँ। आप मर्जी है जैसे चाहे जितने फंदों के बाद इस धागे को ऐड कर सकते हैं। तो ये अपना अपना हिसाब है इसमें।
ये देखिएगा यहाँ तक हमने ये हरे ग्रीन कलर के साथ यहाँ पर ये फंदे बना लिए। अब हमें ये वाले फंदे भी बनाने हैं, तो यहाँ से देखिएगा ये पिंक कलर का फंदा उठाएंगे और यहाँ पर दो फंदों का लाते हुए एक कर देंगे। अब जितने भी हमारे फंदे थे, चौदह फंदे जो हमारे इधर रह गए थे, इन्हें भी हम इसके साथ मिलाते बुनेंगे। यानी कि हमारी जब हम फंदे कास्ट ऑन करेंगे तो ये हमारी फर्स्ट रो होगी। तो इस तरह से हम ये पूरी सिलाई को यहाँ से इस तरह से कंप्लीट कर लेंगे। अब फिर से हमारी वही रो आ गई है जहाँ से मैंने आपको सिखाया था। यहाँ से बनाते हुए जाएंगे, दो फंदे लास्ट में छोड़ेंगे, फिर इधर भी फंदे छोड़ेंगे। इस तरह से करते हुए आपको जहाँ से मैंने बताया है वहीं से आपको फिर से इस डिज़ाइन को रिपीट करना है। तो अब देखिए यहाँ पर हम इसके फंदे बंद करेंगे। तो फंदे बंद करने के लिए देखिए क्या करेंगे, हम यहीं से इसके फंदे बंद कर देते हैं। देखिए ध्यान से देखिएगा, सीधी साइड से एक फंदा हम ये बगैर बुना उतारेंगे और अगले फंदे पर से इस फंदे को हम यहाँ पर उतार देंगे। देखिएगा ध्यान से देखिएगा आप लोग, एक फंदा बुनेंगे और ये फंदा हम इस पर से उतार देंगे, फिर से एक फंदा बुनेंगे और ये फंदा इस पर से उतार देंगे। तो हम इसी तरह से सारे फंदों को बंद करेंगे। हमें ग्रीन कलर के साथ ही फंदे बंद करने हैं। ये देखिएगा, तो यहाँ पर इस तरह से फंदों को बंद कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए हमने सारे फंदे बंद कर दिए हैं। अब हम इसकी देखिए सिलाई करेंगे और पिंक कलर के धागे को हमने यहाँ से कट करके अंदर सिक्योर कर दिया है। अब यहाँ से ध्यान से देखिएगा इसकी सिलाई कैसे करेंगे। तो यहाँ से देखिएगा, यहाँ से चैन के साथ मिलाते हुए यहाँ से देखिएगा, बिल्कुल हमें स्टार्टिंग से मिला, यहाँ से चैन के साथ मिलाते हुए इसकी सिलाई करनी है। ये देखिए, और एक बार यहाँ आप स्टार्टिंग में पक्का ज़रूर कर लिया करें यहाँ से, ताकि लूज ना रहे। आप देखिएगा यहाँ से चैन लेंगे और एक चैन इधर से लेंगे और इस तरह से हम मिलाते हुए इसकी सिलाई करेंगे। तो यहाँ पर ये देखिएगा इस तरह से करते हुए, ये देखिए, तो यहाँ पर हम इसको पूरा कंप्लीट करेंगे। यहाँ तक होल इसमें हमने देखिए ज़्यादा नहीं आया, इसको भी यहाँ से सिल देंगे। तो ये पूरा सिल लेते हैं। देखिए मैंने इसको सिलकर कंप्लीट कर लिया और बहुत ही प्यारा लगा है बनने के बाद, बिल्कुल फ्लावर की तरह दिखाई देगा। आप भी इसको ट्राई कीजिएगा और बहुत ही आसान है इसको बनाना। और फिर भी अगर आपको कुछ नहीं समझ में आता है तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको नज़दीक से भी दिखा देती हूँ, इसकी पत्तियाँ बहुत ही प्यारी बनकर आई हैं, बहुत ही खूबसूरत लगा है इन दो कलर में बनकर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए प्रोजेक्ट के साथ, तब तक के लिए thank you.